ट्रैक्टर एम्बूलन्स, एक समय शीतलपूर नाम का एक गाउं होता था, उस गाउं तक पहुशने के लिए एक भी पक्का सड़क नहीं था, गड्डों से बरा ववा सड़क होता था, इसलिए उस गाउं में बस और आटो नहीं आते थे, उस गाउं के लोग बैल गाडियों में और ट्रैक्टर में सवार होकर पडोसी गौँ जाते थे एक बार उस इलाके का MLA योगानन वोट मांगने के लिए उस गौँ में आया उस गौँ का सरपंज सदाशिव सर पिशली बार आपने चुनाव के प्रचार में वादा किया था कि आप हमारे गौँ के लिए पक्की स सड़क लगवाएंगे पांच साल बीद गया सर डांबर का रोड तो क्या मिटी का एक सड़क भी नहीं बन पाया है उसे रोड कहने के लिए भी मन नहीं करता है सर उस रोड के गड़े खाई की तरह बन गये हैं यदि आप एक बार उस सड़क पर जाएंगे तो पता चलेगा पर आप हर बार हेलिकॉप्टर में आते हैं सर तो आपको हमारी तकलीफों का पता कैसे चलेगा क्या अब तक रोड नहीं डाला अरे कहीं गलती से मिस्टेक हो गया होगा इस बार मुझे जिता होगे तो गाउंग के लिए 100 फीट रोड डलवाऊंगा और बीच में फूलों क क्यारिया होंगी रेडियम स्टिकर भी लगवांगा मेरा विश्वास करें और अपना वोट मुझे ही दें लोगों ने उसका विश्वास किया फिर पांच साल बीद गये वो सडक और खराब हो गया चुना का समय आया तो योगानन फिर उस गाउंग के पास आया फिर से कारण है मैं सोच रहा हूं कि आपके गाउंग के लिए रैल्वे स्टेशन और एरपोर्ट सैंक्शन करवा हूं और इसके लिए मैं असंबली में बिल प्रवेश कर रहा हूं इसलिए इस बार मुझे जिताएंगे तो आप मज़े से विमानों में और बुलट ट्रेनों में घ केला खाकर छिलके को सडक पर फेंगा योगानन ने उस पर पैर रखा तो फिसल कर सीधा सरकते हुए जागिरा हाए मेरी कमर तूट गई कहकर चिलाया सर पंच उसे उठाने के लिए बढ़ा हाई रे मेरी कमर तूट गई है मैं उठ नहीं सकता तुरंट डॉक्टर को डॉक्टर क्या बात कर रहे है सर आप उस रोड की महरबानी से हमारे गौ में डॉक्टर लॉयर आखिरकार कारपेंटर भी नहीं आते हैं सर तो किसी तरह मुझे हेलिकॉप्टर में चड़ा दो भई मैं शहर जाकर डॉक्टर को दिखाओंगा तभी हेलिकॉप्टर का पैले अब मैं क्या करूँ आप चिंता ना करें सर अभी एम्बुलेंस को बुलवाता हूं हाँ यह ठीक होगा तुम्हारा भला हो तभी एक ट्रैक्टर वहां आई यह क्या ट्रैक्टर क्यों बुलवाया हमारे लिए तो यह ट्रैक्टर ही बस और अम्बुलेंस है सर जल्दी चड़ी है सर नहीं तो यह ट्रैक्टर भी चली जाएगी यूँ वे योगानंद को ट्रैक्टर के ट्रेलर में बिठाया वो ट्रैक्टर उन गड़ों से भरे आगे बड़े बड़े गड़े बहुत हैं। आप टाउन पहुंचने तक जड़ा सबर करें सर। योगानन परेशान हो गया। यू जाते जाते ट्रैक्टर एक और गड़े में उत्रा। योगानन फिर हवा में उचल कर गिरा। आए मेरी दाइनी टांग तूड़ गई। कहकर पीछे आया आकर ड्रेवर। ये तो आम बात है सर। टैनी को छोड़कर नीचे कुदें सर। कुछ नहीं होगा। योगानन ट्रेलर में कुदा। हाई रे मेरे शरीर के सारे हड़ी टूट गए। कहकर चलाया। हमारी हड़ी हर रोज ऐसे ही टूटते रहते हैं सर। पर ये हम आधा किलोमीटर तै कर चुके हैं। अब और साड़े उनतिस किलोमीटर तै करना बाकी है सर। बस योगानन का सिर चक्रा गया। यूँ योगानन ट्रेक्टर में उचलते हुए गया। वे उस दिन शाम को हस्पताल पहुंचे। डॉक्टर ने योगानन के सारे शरीर पर पत्टी बांदा, उसके पत्नी से सर के सारे बदन में फ्रैक्टर हो गया है, शकल भी चूर-चूर हो गया है, प्लास्टिक सर्जरी करना पड़ा, इसलिए उनका चेहरा भी बदल गया है, योगानन परेशान हो गया। वैसे बिल कितना हुआ है डॉक्टर साब? 20 लाक हो ग आप वोट मागने जाओगे तो लोग आपको पैचाने की भी नहीं, आप आपका पॉलिटिकल करिया चो समझो, खतम ही हो गया। योगानन बेहोश हो गया। शीतलपुरा गाउं वालों ने दूसरे MLA को जिताया, तो तुरंत उस गाउं के लिए सड़क बना और वे सब आसकर और भारती की शादी हो रही थी। ओ जी, वो अदगंजय आदमे को देखा, कितना कॉमेडी लग रहा है। और उसे देखो, कितने जेवर पहन कर आईए, किससे पता ओरीजनल है या नकली। वैसे हनीमून कहां प्लान किया है जी। पता है हर जगा सिफ बरफ ही बरफ है कि उम बात करे ही जा रही थी। ये क्या, ससूर जी ने तो कहा था कि ये बेटी बहुत भोली है और बात करना ठीक से नहीं जानती और ये तो क्रिकेट कमेंटेटर की तरह बड़़ड़ा ही जा रही है। है भगवान ये फिर से शुरू हो गई। सोचा, पिचर शुरू ही। पहले सीन में ही हीरो मर गया, ये जरूर सपना ही होगा। देखा, कहा था ना सपना होगा। अब हीरो कॉफी शॉप आया ना, तो जरूर छोटा सा कॉमेडी सीन होगा। फिर हीरो इन का इंट्रोड़ाक्शन होगा। हीरो हीरो इन पहले नोग जोग करेंगे। चार पान सीन के बद हीरो हीरो इनको बचा लेगा फिर डिएट होगा और वो गाना जो है न जरूर खंडाला में शूट कियोंगे यूं बोली ही जा रही थी कि आगे की सीट पर बैठा आदमी अरे बस भी करो आपकी ये रनिंग कमेंटरी पूरा पिच्चर अगर आप यूही बोलती रही तो हम क्या देखेंगे क्यू भाई रोको अपनी पत्नी को जबसे इससे मेरी शादी हुई है मैं तो भाषा तक भूल कर बात करना भी छोड़ चुका हूँ सर भारती पूरी पिच्चर में वैसे ही बात करनी के वज़े से अगल बगल वाले लोग बीच पिच्चर में घर लोट गए भासकर कान में रूई डाल कर मूँ की पिच्चर देखा भासकर ने सोचा कि अगर भारती को मेडिटेशन क्लास ले जाएगा तो उसके बदलने की सम्मावना है और वोसे मेडिटेशन क्लास ले गया वहाँ सारे लोग चुप चाप ध्यान कर रहे थे भारती मेडिटेशन मास्चर से मास्चर जी आँख बंद करने से कुछ-कुछ खयाल दिमाग में आ रहे हैं आँखे खोल का ध्यान करूं क्या नहीं बेटी, खयालों को रोको मत आने दो, कुछ समय बाद वे अपने आप गायब होकर दिमाग शांत हो जाएगा नहीं गुरुजी, हो सकता है कि असंबली में कभी शांती बन जाए लेकिन इसका दिमाग सांत कभी नहीं हो सकता फिर सब ज्यान करने लगे गुरुजी, ध्यान करते वक्त सांस जोर से लेना चाहिए या धीरे से वो आपकी मर जी है, जैसे आप चाहो वैसे सांस लीजिए भारती और बाकी सब फिर आंग बन करके ध्यान करने लगे गुरुजी, आपका एक्सिडेंट होकर हाथ पैट तूड़ गए ऐसा खयाल आया, क्या करूँ? कोई बात नहीं, खयाली तो है, कुछ नहीं होगा कुछ समय बात भारती गुरुजी, अब ये खयाल आया कि आप मर गए आपकी पत्नी और बच्चे अनार्थ होगे और जिनसे आपने उदारी लिया, वो आपकी घर आकर आपकी चिता को अंतिम यात्रा करने से रोक रहे हैं, चलेगा बस करो मेरी मा, बस करो जो भी खयाल तुमें आया, उसे इतना साफ सा बोलने की ज़र्रत नहीं है तुमें क्या ये मिडिटेशन क्लास लग रहा है, या कोई सब्जी मंडी बस बाते ही करे जा रहे हो, अब बस आप दोनों तमीज से बाहर जाओगे या धक्के मार कर बाहर निकालू योगा गुरू होकर इतना गुसा कैसे कर सकते हो, ठीके हम जा रहे हैं कैकर वांसे दोनों निकल गए इस तरह भारती की बाते सुनकर भासकर के कान पक गए बस आखिरकार भासकर साइक्याट्रिस्ट के पास गया साइक्याट्रिस्ट भासकर की कई बातों को सुनकर एक प्रिस्क्रिप्शन लिख कर दिया भासकर उस prescription को देखकर ये क्या डॉक्टर जी चुईंगम हर आदे घंटे के लिए एक लिखा हा भई तुमारी पत्नी बातु नहीं है तो वो हमेशा बात ही करना चाहती है इसलिए उसके जबडे हमेशा चलते ही रहना चाहिए अगर उसे ये चुईंगम दे दो तो उसका दि वो उसे चबाते हुए किसी से बिना बात किये अपना काम करने लगी भासकर ने चुईंगम बनाने वाले का शुक्रियादा किया